हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर ले, क्लिक बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे JAIIB CAIIB और बैंक प्रमोशन के संबंध से। हमें आप पढ़ा CAIIB का बैंक फाइनेंशियल मैनेजमेंट का previous year question bank number 5 है ये, ठीक है। तो यहाँ एक छोटा अनाउंसमेंट करना है क्वेश्चन बैंक को स्टार्ट करने से पहले। हमारे पास यहाँ पे CAIIB के दो तरह की कोर्सेज होती हैं, एक शॉर्ट टर्म एक है और इन डेप्थ वीडियो, दोनों के दोनों ही आपको मिल जाएंगी, ठीक है। यानी शॉर्ट टर्म भी मिलेगा प्लस आपको इन डेप्थ, दोनों दोनों मिल जाएंगे। शॉर्ट टर्म कोर्स का सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आप महज 22 घंटे के अंदर ही पूरा का पूरा सिलेबस ख़त्म कर सकते हैं एक पेपर का, ठीक है। और आराम से यहाँ पे आप टारगेट लेके चल सकते हैं कि 55-60 परसेंट नंबर आया जा सकता है। इन डेप्थ वीडियो उनके लिए बढ़िया है जहाँ थोड़ा समय दे के पढ़ना चाहते हैं। 5 दिन का समय अगर आप देते हैं तो काफ़ी अच्छा लेवल का तैयारी हो जाता है और यहाँ पे टारगेट लेकर चल सकते हैं 75% नंबर का। दोनों ही जगह वीडियो लेक्चर कोर्सेज होते हैं, दोनों जगह केस स्टडी का वीडियो होता है, दोनों जगह 12,000 सेट क्वेश्चन में, दोनों जगह 30 मॉक टेस्ट है, दोनों जगह रिवीजन नोट्स है। वैलिडिटी की बात करेंगे तो 6 महीने की वैलिडिटी होती है, यहाँ वैलिडिटी हो जाएगी लाइफ लॉन्ग। ABM हो, BFM हो, रिटेल बैंकिंग सभी का दाम 1000 रुपये, सभी का दाम है 1500 रुपये। ABM plus BFM का दाम है 1700 रुपये, यहाँ दाम है तेईस सौ रुपये, सॉरी 2700 रुपये। अगर आप कॉम्बो पे करेंगे दाम है 2300 रुपये, दाम है 3500 रुपये। अब आइए पहला सवाल पे, the purchasing power parity theory is good predictor of, बोलता है जो परचेजिंग पावर पैरिटी होती है, ट्रिपल पी की जो थ्योरी है ये बहुत ही बढ़िया है। कहाँ जहाँ प्रेडिक्शन कर रहा हूँ क्या चीज़ का। A option all of the following, यानी सारी बातें जो बताई गई है इसमें। बी ऑप्शन है the long run tendencies between changes in the price level and exchange rate of two countries, बोलता है जो लंबे समय की जो आप देखोगे जो चेंजेस आ रही है प्राइस लेवल पे और जो एक्सचेंज रेट की दो कंट्रीज़ के बीच में। सी ऑप्शन है interest rate differentials between the two countries when there are strong barriers preventing trade between the two countries. अब यहाँ एक चीज़ बोलता है कि इंटरेस्ट रेट की जो डिफरेंसेज आ रही है किसी दो कंट्री के बीच में जहाँ बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैरियर है, बैरियर मतलब रुकावट है, जहाँ दो कंट्री को ट्रेड नहीं किया, किया जा रहा है, नहीं करने दिया जा रहा है, ठीक है। डी ऑप्शन होगा, बी और सी। सही ऑप्शन क्या है बताइए। परचेजिंग पावर थ्योरी जो है बहुत ही अच्छा प्रेडिक्टर है, ठीक है। तो ये यहाँ पे पहली बात चीज़ क्या है, स्ट्रॉन्ग बैरियर है, दो कंट्री को ट्रेड नहीं किया। जैसे सी ऑप्शन देखिएगा, स्ट्रॉन्ग बैरियर है, दो कंट्री को ट्रेड करने नहीं दिया जा रहा, इससे हमें कुछ नहीं पता चलेगा परचेजिंग पावर पैरिटी का, तो ये ऐसे ही गलत हो गया। सिर्फ एक ऑप्शन बच गया बी, जिसको आप आंख मूंद के टिक मार्क कर सकते हो, जब गलत ही मालूम चल गया तो एक ही सही होगा। <clears throat> नेचुरल सी बात है, परचेजिंग पावर पैरिटी एक तरीके का चेंजेस की बात की जा रही है प्राइस लेवल में और एक्सचेंज रेट किसी दो कंट्री के बीच में, तो बात बिल्कुल सही है, B option. Question number 2 है, according to the purchasing power parity theory. अब देखिए, अब बोलता है कि जो परचेजिंग पावर पैरिटी थ्योरी के हिसाब से A option exchange rates between two national currencies will adjust daily to reflect price level differences in two countries. बोलता है जो आपका एक्सचेंज रेट होता है, ठीक है, वो दो कर, दो नेशनल करेंसीज के बीच में इसको डेली एडजस्ट किया जाएगा ताकि हम रिफ्लेक्ट कर सकें प्राइस लेवल डिफरेंसेस क्या आ रही है किसी भी दो कंट्री के बीच में। बी ऑप्शन है in the long run inflation rates in different countries will equalize around the world. बोलते हैं कि लंबे समय में अगर देखेंगे जो इन्फ्लेशन की रेट्स है किसी भी डिफरेंट कंट्रीज में वो इक्वलाइज करेगा पूरे दुनिया में, ठीक है, सी ऑप्शन है। In the long run exchange rates between two national currencies will reflect the price level differences in the two countries. बोलते हैं जब लंबा रन होगा, समय होगा, जब लंबा समय देखेंगे तो एक्सचेंज रेट्स जो होता है किसी भी दो नेशनल करेंसीज के बीच में वो रिफ्लेक्ट करेगा प्राइस लेवल डिफरेंसेस किसी भी दो कंट्रीज के बीच में। डी ऑप्शन हो जाएगा नन ऑफ the above. अब सही ऑप्शन क्या है इसमें? देखिए परचेजिंग पावर पैरिटी की जो भी बात होगी तो हमेशा लंबे रन की बात होती है, ठीक है। <clears throat> और हम यहाँ पे डेली बेसिस कुछ भी नहीं काम करेंगे, हम यहाँ डेली बेसिस कुछ काम नहीं करेंगे, तो डेली आ गया इसलिए हम इसको हटा दिए। हमेशा हमें बात करना है लंबे समय के लिए, ठीक है, हमेशा हमें बात करना है लंबे समय के लिए। और यहाँ आ गया इन्फ्लेशन, हमें इन्फ्लेशन से भी कोई मतलब है नहीं, हमें तो एक्सचेंज रेट से मतलब है। तो यहाँ लंबे समय की बात हो रही है, यहाँ एक्सचेंज रेट की बात हो रही है, ठीक है, और वो प्राइस लेवल रिफ्लेक्ट करेगा दो कंट्रीज के बीच में, ठीक है, बहुत सही, C option. Question number three है, risk aggregation in I cap implies. Risk aggregation आपका आई कैप में क्या होगा, क्या इम्प्लाई करता है? ए ऑप्शन है sum total of risk measured across various risk, जितनी टोटल रिस्क होती हैं मेजर की जाती हैं वेरियस रिस्क को और सबको टोटल कर दिया गया। बी ऑप्शन है sum total of risk measured in terms of pillar one guidance, जितनी टोटल रिस्क होती हैं मेजर की जाती हैं उसको पिलर वन गाइडेंस के हिसाब से देखा जाता है। सी ऑप्शन है sum total risk measure after accounting for risk diversification, total risk किया जाता है, रिस्क जितने भी सबको जोड़ दिया जाएगा जहाँ accounting for risk diversification, risk diversification की बात हो। डी ऑप्शन है assessment of bank internal capital capital adequacy assessment strategy, ये असेसमेंट की जाती है बैंक इंटरनल कैपिटल को प्लस उसके कैपिटल एडिक्वेसी असेसमेंट को प्लस स्ट्रेटजी को। इसमें सही ऑप्शन क्या है वो पूछ रहा आपसे। देखिए जब हम रिस्क एग्रीगेशन की बात करते हैं आई कैप में, तो यहाँ हो जाएगा आपका, हम जो बात कर रहे हैं ये टोटल है, सम टोटल क्या हो जाएगा, जो भी रिस्क आप मेजर करते हो जहाँ अकाउंटिंग फॉर रिस्क डाइवर्सिफिकेशन के बाद, C option. Question number four है, if the US dollars appreciates relative to the British pound. अब बोलता है जहाँ यूएस डॉलर्स अगर क्या होता है अप्रिशिएट करता है जो कि रिलेटिव होता है ब्रिटिश पाउंड के, यानी यूएस डॉलर बढ़ रहा है as compare to British pound के, अब यहाँ पे क्या होगा, ये ऑप्शन हो जाएगा कि it will take few dollars to purchase a pound, अब कुछ ही डॉलर में पाउंड परचेज कर पाएंगे। बी ऑप्शन है it will take more dollars to purchase pound, आपको ज़्यादा डॉलर लगेगा परचेज करने के लिए पाउंड को। सी ऑप्शन है it is called weakening of the dollar, weakening of dollar माना जाएगा। डी ऑप्शन है बहुत ए एंड सी।
बात समझिए, जब डॉलर, यहाँ देखिए मैं एक चीज़ समझाता हूँ आपको, मान लेते हैं डॉलर है और यहाँ पे पाउंड है, ठीक है, ओके, ये पाउंड है कुछ। अब आपको ऐसा कि एग्जांपल बता रहा हूँ कि एक यहाँ पे आपको 1.5 डॉलर दीजिएगा तो बराबर आपको एक पाउंड आप खरीद सकते हैं, ठीक है। अब क्या बोला, डॉलर अप्रिशिएट हो रहा है, अप्रिशिएट का मतलब क्या हो रहा है, स्ट्रांग हो रहा है। हम्म, इसका भाषा क्या हो गया, अप्रिशिएट का मतलब हो गया कि स्ट्रांग हो रहा है। स्ट्रांग का मतलब है अब यहाँ पे हो सकता है कि आपको 1.4 ही डॉलर देना पड़े। कितना देना पड़े, 1.4 डॉलर देना पड़े खरीदने के लिए आपको एक स्टर्लिंग या एक पाउंड। समझ आई बात? तो क्या हो गया, अब कम डॉलर देना पड़ रहा है आपको परचेज करने के लिए एक पाउंड को। ये option. Question number 5, an arbitreur in foreign exchange is a person who. अब बोलते हैं जो आर्बिट्रेटर एक फॉरेन एक्सचेंज में एक पर्सन होता है जो कि ए ऑप्शन है अर्न कर earns illegal profit by manipulating foreign exchange, एक तरीके का गलत तरीके से प्रॉफिट बनाता है जब फॉरेन एक्सचेंज को मैनिपुलेट करके। बी ऑप्शन है causes differences in exchange rates in different geographical markets, एक तरह का डिफरेंसेस जो होता है हर एक्सचेंज रेट का डिफरेंट ज्योग्राफिकल मार्केट से पैसा कमाता है, यानी हर एक्सचेंज रेट का डिफरेंट ज्योग्राफिकल मार्केट में डिफरेंट होता है, उससे पैसा कमाता है। सी ऑप्शन है simultaneously buys large amount of currency in one market and sells it in another market, एक साथ बहुत ही ह्यूज क्वांटिटी में करेंसी बाई करता है एक मार्केट में और दूसरे मार्केट में सेल कर देता है। डी ऑप्शन हो जाएगा नन ऑफ the above, इनमें से कोई बात सही नहीं है। आर्बिट्रेटर वो होता है जो साइमल्टेनियसली, मतलब साइमल्टेनियसली का मतलब क्या हो गया, एक साथ बाई करेगा लार्ज अमाउंट ऑफ करेंसी एक मार्केट में और वो सेल कर देगा किसी दूसरे मार्केट में। सही ऑप्शन हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर 6 है, a speculator in foreign exchange is a person who. बोलते हैं कि स्पेकुलेटर वो होता है जो फॉरेन एक्सचेंज में एक पर्सन है। क्या है स्पेकुलेटर, क्या है एक स्पेकुलेटर जो फॉरेन एक्सचेंज में हम बात कर रहे हैं एक उस तरह का पर्सन है जो ए ऑप्शन है buys foreign currency hoping to profit by selling it a higher exchange rate at some later date. बोलता है कि यहाँ पे बाई करता है फॉरेन करेंसी को, जहाँ होप करता है कि प्रॉफिट करेगा सेल करके एक हायर एक्सचेंज रेट को एक लेटर डेट पे। बी ऑप्शन है earns illegal profit by manipulating foreign exchange. बोलते हैं एक तरह का अर्न करता है इलीगल प्रॉफिट जहाँ वो मैनिपुलेट करेगा फॉरेन एक्सचेंज को। सी ऑप्शन हो जाएगा।
Causes differences in exchange rates in different geographical market. Exchange rate को काउज करता है डिफरेंट ज्योग्राफिकल मार्केट में, डिफरेंसेस को काउज करता है एक्सचेंज रेट को डिफरेंट ज्योग्राफिकल मार्केट में। D option none of the above. देखिए स्पेकुलेटर सीधा सा बात मैं बताता हूँ, एक उस तरह का इंसान है, ठीक है, उस तरह का इंसान होता है जहाँ की वो बाई कर लेगा फॉरेन करेंसी को, उस क्या करता है, बाई करता है फॉरेन करेंसी को इस उम्मीद में कि प्रॉफिट कमाएगा, सेल करेगा किसी हायर एक्सचेंज रेट में, किसी भी लेटर डेट पे कर सकता है या सेम टाइम कर सकता है, लेटर डेट हो सकता है, सेम टाइम हो सकता है, ठीक है, सही ऑप्शन हो जाएगा ए। क्वेश्चन सेवन है, T T selling rate is applicable for transactions of. T T selling rate जो होता है ये एप्लीकेबल है ट्रांजेक्शन्स किस तरह की, ए इशू है issue of telegraphic transfer, B option है issue of outward remittance other than for retirement of import bill, outward remittance की बात कर रहा है जो कि रिटायरमेंट ऑफ इम्पोर्ट बिल के अलावा हो गया। सी ऑप्शन है retirement of import bill for which remittance is sent by TT, बोलते हैं जो रेमिटेंस आप भेजते हैं टीटी के द्वारा, ठीक है, जहाँ पे रिटायरमेंट होगा इम्पोर्ट बिल को। डी ऑप्शन है payment of telegraphic transfer, payment जो किया जाएगा टेलीग्राफिक ट्रांसफर का। तो इसमें से टीटी सेलिंग रेट जो है एप्लीकेबल होगा ट्रांजेक्शन्स जो कि आउटवर्ड रेमिटेंस की हम बात कर रहे हैं, अदर देन कौन सा, रिटायरमेंट बिल ऑफ इम्पोर्ट, यानी रिटायरमेंट बिल ऑफ इम्पोर्ट के अलावा कोई आउटवर्ड रेमिटेंस होगी उसकी हम बात कर रहे हैं, यानी जो रिटायरमेंट हो रहा है इम्पोर्ट बिल उसके अलावा कोई आउटवर्ड रेमिटेंस होगा, हम उसकी बात करें, उसको हम बोलेंगे टीटी सेलिंग रेट, वहाँ पे एप्लीकेबल होगा उस तरह के ट्रांजेक्शन पे। सही ऑप्शन हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर एट है, on return from abroad a traveller should surrender his unspent traveller cheques within dash dash from the date of return. बोलता है जब आप विदेश से लौट के आ रहे हो, ठीक है, तो जो भी ट्रेवलर है उसका काम है कि सरेंडर करेगा जितने पैसे बच गए, अनस्पेंड ट्रेवलर चेक है, पैसे नहीं है, फॉरेन करेंसी है बेसिकली, क्या है, फॉरेन करेंसी है उसके हाथ में, कितने दिन के अंदर अंदर डेट ऑफ रिटर्न से आपको लौटा लौटा देना। ए ऑप्शन है नाइन्टी डेज, बी ऑप्शन है वन हंड्रेड डेज, सी ऑप्शन है थर्टी डेज, डी ऑप्शन है सिक्सटी डेज। सही ऑप्शन हो जाएगा एक सौ अस्सी दिन के भीतर भीतर आपको लौटा देना है सारा पैसा, सारा अमाउंट लौटा देना है जो ट्रेवलर चेक का है, चेक का है या कैश है वो। B option. Question number nine है, when rupees one million is deposited at a bank the required reserves ratio is 20% SLR and the bank chooses not to hold any reserves but makes loan instead, then in the final balance sheet. बोलता है जब एक मिलियन डिपॉजिट की जाती है बैंक में, जो रिक्वायर्ड रिजर्व होता है का रेशियो है वो है ट्वेंटी परसेंट एस एल आर है, ठीक है। बैंक यहाँ चूज़ करता है उसको होल्ड नहीं करेगा किसी भी तरह के रिजर्व में, बट वो लोन देना चाहता है इंस्टेड, तो बैंक का जो फाइनल बैलेंस शीट होगा वो क्या होगा, समझना बात को। बैंक क्या कहता है, एक मिलियन पैसा है उसके पास, वो एक रुपया बैंक होल्ड नहीं करना चाहता, अपने पास रखना नहीं चाहता है, सारा पैसा लोन दे दिया उसने, बट बैंक को जरूरी कि ट्वेंटी परसेंट का एस एल आर मेंटेन करेगा, ठीक है। बैंक क्या करेगा, ट्वेंटी परसेंट का एस एल आर मेंटेन करेगा।
तो अब इस केस में क्या होगा? ए ऑप्शन दे assets of the bank increase by rupees two lakh, B option है the liabilities of the bank increase by two lakh, C option है S L R increase, S L R reserve ratio increase by two lakh, D option है none each of the above occurs. देखो जब भी एस एल आर की यहाँ पिक्चर आने लगेगी और हम एक मिलियन के एक मिलियन का बात कर रहे हो, कितनी बात कर रहे हो, one million is equal to how much, ten lakh होता है। एक मिलियन क्या होता है, टेन लाख होता है। दस लाख का ट्वेंटी परसेंट करोगे तो क्या आ जाएगा, इसके दस लाख का आप ट्वेंटी परसेंट करिएगा तो क्या आ जाएगा बताइए, करेंगे तो दो लाख आ जाएगा, ठीक है। अब ये जो दो लाख रुपये है ये तो बोलता है कि आपको रखना पड़ेगा एस एल आर में, तो यानी एस एल आर रिजर्व जो भी है वो इंक्रीज कर जाएगा ट्वेंटी परसेंट से, ठीक है, दैट इज टू लाख से बढ़ जाएगा। सही ऑप्शन हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर टेन है, which of the following is true regarding a forward contract. अब बड़ा सही शब्द है, ट्रू है, सही क्या क्या है आपका फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के लिए वो पूछा जा रहा है आपसे। ए ऑप्शन है ट्रेजरी में है forward contracts with customers और बैंक्स एज काउंटर पार्टीज। बोलता है ट्रेजरीज जो होगी वो बोलता है कि हो सकता है उसके फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स हो कस्टमर्स के साथ या बैंक के साथ एज काउंटर पार्टीज के रूप में। बी ऑप्शन, दूसरा पॉइंट है treasuries sorry customer cover count currency risk through forward contract. Customer या कवर करना चाहता है करेंसी रिस्क को फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की हेल्प से। तीसरा पॉइंट, ट्रेजरी में cover its customer exposure by taking reserve reverse position in inter bank market. Treasury जो होगा कवर कर सकता है कस्टमर के एक्सपोजर को, जहाँ वो टेक करेगा रिवर्स पोजीशन को इंटर बैंक मार्केट पे। अब इसमें से पूछा सही ऑप्शन कौन है वो को बताना होगा, ठीक है। A option only one and two, B option है आपका only one and three, C option only two and three, D option one two and three. जब हम बात कर रहे हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के संबंध में कौन सी बात सही है, बोलता है पहला जो पॉइंट है ट्रेजरी हो सकता है कि फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हो कस्टमर के साथ और या फिर बैंक के साथ एज काउंटर पार्टीज, बात बिल्कुल सही है। दूसरा हो जाए कस्टमर्स कवर करता है अपना करेंसी रिस्क फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू, ये भी बात सही है। तीसरा पॉइंट है कस्टमर कवर करता है अपना सॉरी ट्रेजरी, ट्रेजरी कवर करता है कस्टमर का एक्सपोजर को जहाँ वो रिवर्स पोजीशन क्रिएट करता है इंटर बैंक मार्केट में, ये भी बात सही है। यानी तीनों बातें सही हैं, डी ऑप्शन। हमारे पास यहाँ पे short term plus in depth video दोनों के दोनों ही कोर्सेज अवेलेबल हैं, दोनों ही मिल जाएंगे आपको, ऐसा नहीं है दोनों के दोनों ही मिलेंगे आपको। शॉर्ट टर्म का सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आप यहाँ पे महज बाईस घंटे के अंदर आप पूरा का पूरा एक पेपर आराम से कंप्लीट कर सकते हैं और इसको करके पचपन से साठ परसेंट नंबर ला सकते हैं। इन डेप्थ वीडियो उनके लिए बढ़िया है जो थोड़ा समय देना दे के पढ़ना चाहते हैं, पाँच दिन का समय देते हैं तो आराम से पचहत्तर परसेंट नंबर का टारगेट लेके चल सकते हैं। और ये दोनों के दोनों ही कोर्सेज आपको मिलेंगे। वीडियो लेक्चर कोर्सेज जाएगा दोनों जगह, केस स्टडी की वीडियो हो जाएगी दोनों जगह, बारह हज़ार से क्वेश्चन बैंक हो जाएगा दोनों जगह, तीस मॉक टेस्ट हो जाएगा।
दोनों जगह, रिविजन नोट्स हो जाएंगे दोनों जगह। वैलिडिटी हो जाएगी छः महीने और यहाँ जो वैलिडिटी हो जाएगा लाइफ लॉन्ग, ठीक है। या कोई पेपर करिए, A B M B F M retail banking सभी का दाम हज़ार रुपये, सभी का दाम पंद्रह सौ रुपये। A B M plus B F M करेंगे इसका दाम है सत्रह सौ रुपये, इसका दाम है सत्ताईस सौ रुपये। कॉम्बो पैक करेंगे दाम है दो हज़ार तीन सौ रुपये, इसका दाम है तीन हज़ार पाँच सौ रुपये। ज़्यादा जानकारी के लिए फ़ोन भी कर सकते हैं, फ़ोन नंबर हो गया four time nine six eight five one two seven, या वेबसाइट में जाके ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। वेबसाइट हो जाएगा triple W dot J I B C I B study material dot com. Email I D हो जाएगा siddsinha123@gmail.com। ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। Thank you very much.